सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार GA by piyush sir पे। तो दोस्तों फटाफट से जुड़ जाइए और सेशन को एक बार दबा के शेयर कर दीजिए। और दोस्तों जिन लोगों के भी SBI PO के एग्जामिनेशन है उन सभी को ऑल द बेस्ट। सभी लोग जो है दोस्तों जाकर के किला फतेह करो। मैंने जो एनालिसिस दिया उसमें स्टूडेंट ने भी एनालिसिस दिया है दोस्तों, उस एनालिसिस को जरूर देख के जाइएगा। वो बच्चों का जो है उसमें बहुत अच्छे से सोनल ने भी बताए हैं सारे क्वेश्चंस को और <clears throat> बहुत अच्छी एनालिसिस थी, उसे भी जरूर देख के जाइएगा। मनोज तो आकर के स्टूडियो से एनालिसिस दिया था। चलिए तो जो लोग को जाना, रजत कह रहे हैं सर 6000 सब्सक्राइबर के लिए बहुत बहुत बधाई हो। अरे ये सब तो तुम लोग का प्यार है यार, इतने कम समय में बढ़ रहे हैं हम लोग बहुत तेजी से, है ना। अभी तुम लोगों ने 5000 की सब खुशियाँ मनाई थी, 6000 आ गया। तो ये सब तो तुम लोग का जो है प्यार है, भरोसा है, विश्वास है। और आगे जाएंगे, और आगे जाएंगे। अभी तो ये, अभी तो थामी है मुट्ठी फर जमी, अभी तो पूरा आसमान बाकी है, है कि नहीं। चलो दोस्तों, डेली करंट अफेयर की क्लास दोस्तों जो है आपकी होती है रोज सुबह 6 बजे, डेली सुबह 6 बजे दोस्तों होती है। ये weekly current affairs की क्लास है जिसमें हम लोग पूरे सप्ताह का निचोड़ कर रहे हैं, पूरे सप्ताह का दोस्तों हम लोग निचोड़ कर रहे हैं। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों ये डेली करंट अफेयर की क्लास जो है सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा करंट अफेयर होती है। इसमें सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा करंट अफेयर, इससे ज्यादा करंट अफेयर कहीं नहीं कराया जाता है, गारंटी है, गारंटी है दोस्तों। इससे ज्यादा current affair, pure current affair की क्लास है जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई न्यूज इसमें छूटती नहीं है। अब इससे बाहर से कुछ नहीं आएगा। दोस्तों पीडीएफ आपको GA by piyush sir Telegram पे मिल जाएगा, डेली करंट अफेयर का भी और weekly current affairs का भी, ठीक है। सब्सक्राइब कर लीजिए, जीए जीके जीएस का ये वन स्टॉप सेंटर है, बेल आइकॉन भी दबा लीजिएगा दोस्तों। टेलीग्राम का लिंक यहाँ बसंत ने दे दिया है, ठीक है। तो दोस्तों ये बताओ, बसंत तुम्हारा आज कोई पेपर वेपर था क्या? लो बसंत ने डिलीट भी कर दिया, उसको वापस से डालो भाई। Thank you सभी लोगों को, thank you. आप लोगों का चैनल है, आप लोग का हुआ है सब्सक्राइबर, मेरा थोड़ी, आप लोग का हुआ है। अंशुल जैन के सर SBI PO में 80 किए हैं, मेंस की तैयारी बता दीजिए जैसी करनी है। बस जैसी करनी है वैसी करो, जैसे हम करा रहे हैं वैसे करते चलो, बता रहे हैं सुनो। डेली करंट अफेयर की रोज क्लास करनी है, ओके, डेली करंट अफेयर की। यहाँ पे दोस्तों स्टैटिक जीके जीएस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में करा रहा हूँ शाम को, शाम को दोस्तों जो है 6 बजे करा रहा हूँ, ओके, तो उसे करना है, ओके।
चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त, ठीक है। तो दोस्तों इसके बाद जो है weekly current affair की क्लास है, weekly current affair की क्लास है। अच्छा तुम देख के आ भी गए SBI PO, क्या बात है, बहुत बढ़िया। Weekly current affair की क्लास दोस्तों जो है यहाँ पे होती है। अटेम्प्ट भी तुम्हारे अच्छे हुए हैं, अटेम्प्ट भी अच्छे हैं, वेरी गुड। दोस्तों weekly current affair की क्लास संडे को और मंडे को दोनों दिन ग्यारह बजे होती है, तो कल भी हुई थी, आज उसका सेकंड पार्ट है, ठीक है। बाकी दिन बैंकिंग और फाइनेंशियल करंट अफेयर की क्लास होती है, बाकी दिन बैंकिंग और फाइनेंशियल करंट अफेयर क्लास होती है, वो होगी। Thank you भैया, thank you. छः हज़ार सब्सक्राइबर पूरे हो गए भैया, हाँ भैया हो गए, बधाई हो। बहुत कम समय में आप लोगों ने कर दिया है, बहुत अच्छा। दोस्तों बेस्ट 200 करंट अफेयर की क्लास जो है ये मैराथन क्लास है दोस्तों, ये रात को नौ बजे होती है। अभी जिन्होंने पूछा था कि अस्सी अटेम्प्ट करके आए हैं, इस क्लास को फॉलो करो, इस क्लास को फॉलो करो, आपका मैक्सिमम अटेम्प्ट हो जाएगा, ठीक है। इस क्लास को फॉलो करो। ये क्लास कल होगी, आज क्योंकि हम लोग ने मंथली लगाया हुआ है, रात को नौ बजे आज मंथली करेंगे, कल बेस्ट टू हंड्रेड। वैसे बेस्ट टू हंड्रेड की पूरी सीरीज है, प्लेलिस्ट है, मेन चैनल पे जाओ, प्लेलिस्ट में आपको खुद ही मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर है। अंशुल कह रहे सर आपकी वजह से सर इस बार मेरा आईबीपीएस पीओ मेंस में मेरे 25 जीए हुए हैं, thank you so much sir. बस ऐसे ही अंशुल ताबड़तोड़ जो है प्रचार करो इस चैनल का, यही गुरु दक्षिणा है कि सर के चैनल से पढ़ो, सर का चैनल तुम्हारे काम आएगा, सर के चैनल पे तुम्हें GA, GK, GS, current affairs सारी चीजें मिलती हैं, सारी चीजें मिलती हैं, ठीक है। दोस्तों गेम चेंजर बैच है यहाँ पे, गेम चेंजर बैच भी है दोस्तों यहाँ पे, याद रखिएगा, जहाँ पे हम लोग जो है बैंकिंग के आपको पूरे जो है कि सारी बैचेस पढ़ाए हुए हैं फ्री में, ये भी चैनल पे मिल जाएगा। टॉप टेन फाइनेंशियल टर्म्स की सीरीज भी आपको मिल जाएगी, बहुत अच्छी सीरीज है जिसमें इंपॉर्टेंट टर्म्स हमने डिस्कस किए हैं। दोस्तों आइए शुरू करते हैं आज के करंट अफेयर शो को। आज के करंट अफेयर शो को दोस्तों शुरू करते हैं ताबड़तोड़ तरीके से, ठीक है। दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी जी ने हाल ही में कहां से कहां के बीच में दोस्तों भारत की वंदे भारत एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाई है? तो दोस्तों जो है ये जो है भारत की छठी वंदे भारत एक्सप्रेस है, जो छत्तीसगढ़ के बिलासपुर से दोस्तों जो है नागपुर तक चल रही है, नागपुर तक चल रही है, ओके। दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो भारत की पांचवी वंदे भारत एक्सप्रेस साउथ इंडिया की पहली वंदे भारत एक्सप्रेस थी जो कि मैसूर से चेन्नई तक चलाई गई थी, वो भारत की पांचवी वंदे भारत एक्सप्रेस थी। दोस्तों यहाँ पे बिलासपुर एक हिमाचल प्रदेश में भी है, जहां अभी मोदी जी ने चौबीसवां एम्स शुरू किया था, ठीक है। ये दो कंफ्यूजन हो सकते हैं आपको, तो ये दोनों मैंने दूर कर दिया आपको, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
तो दोस्तों यहाँ पे एकनाथ शिंदे जी और देवेंद्र फडणवीस जी ये सभी लोग दिख रहे हैं हरी झंडी दिखाते हुए। नागपुर रेलवे स्टेशन से दोस्तों हरी झंडी दिखाई गई है। नागपुर से शिरडी तक एक रोड भी बनाई गई है दोस्तों, जिसका नाम रखा गया है बाला साहेब ठाकरे के नाम पे, समृद्धि महामार्ग उसका नाम रखा गया है। ठीक है, ओके, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार। नागपुर में वैसे एक डबल डेकर फ्लाईओवर भी बना है जो Guinness book of world record में दर्ज हुआ है, 3.14 किलोमीटर का। दोस्तों 13 से 15 दिसंबर को निम्नलिखित में से किस शहर में पहली जी ट्वेंटी वित्त और सेंट्रल बैंक की डिप्टी बैठक आयोजित की गई है? तो दोस्तों ये बेंगलुरु कर्नाटक में की गई है और मुंबई, अरे बेंगलोर में दोस्तों की गई है। और फरवरी में सेंट्रल बैंकों के गवर्नर की होगी, अभी डिप्टीज की हुई है, फिर मेन गवर्नर्स की होगी, वो फरवरी में होगी, यहीं पे होगी, बेंगलोर में ही, यहीं पे होगी दोस्तों, बेंगलोर में ही होगी। ठीक है, जी ट्वेंटी की स्थापना 1999 में हुई थी, पहली मीटिंग 2008 में अमेरिका के वॉशिंगटन डीसी में हुई थी। दोस्तों भारत को अध्यक्षता मिली हुई है तो भारत ही अब इस साल पूरा कराएगा। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने पूरे राज्य में स्वच्छता कर्मचारियों के विकास कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। उन्होंने एक मोबाइल ऐप श्वास भी लॉन्च की है। दोस्तों श्वास में डब्लू का क्या अर्थ है? दोस्तों जी ट्वेंटी की बात करें तो जी ट्वेंटी छब्बीस सितंबर 1999 को आई थी। 19 कंट्रीज और यूरोपियन यूनियन उसके दोस्तों मेंबर हैं। 9 कंट्रीज को इंडिया ने आमंत्रित किया है। बाकी डिटेल भी है जो कि मैंने कल वाले में बता दिया था, लास्ट weekly current affair जो कल मैंने कराया था, तो उसमें बाकी डिटेल बताइए, इसलिए यहाँ पे वो रिपीट नहीं कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे श्वास में जो डब्लू है वो वेलफेयर के लिए यूज हुआ है दोस्तों, जो सैनिटेशन वर्कर के लिए शुरू की गई है, सैनिटेशन वर्कर के लिए दोस्तों शुरू की गई है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों स्टार्टअप टेक ईगल के साथ साझेदारी में किस राज्य ने हाल ही में एशिया के, ध्यान दीजिएगा, Asia's first drone delivery hub and network का अनावरण किया है? दोस्तों तो एशिया के पहले ड्रोन डिलीवरी हब और नेटवर्क का जो अनावरण किया है वो मेघालय ने किया है। किस कहाँ पे हुआ है एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी हब? तो दोस्तों भारत का एशिया का पहला ड्रोन डिलीवरी हब ये मेघालय गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। ओके दोस्तों, ड्रोन के थ्रू पोस्ट की डिलीवरी गुजरात में भुज में हुई थी, भुज तालुका में। और दोस्तों ड्रोन का अभी ट्रेनिंग जो है कि वो चेन्नई में हुआ था, जो कि गरुड़ एरोस्पेस ने किया था। उसने मलेशिया में अपनी फैक्ट्री भी ओपन करी। गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर धोनी जी हैं। दोस्तों नरेंद्र मोदी जी ने उत्तरी मोप्पा में यानी गो, उत्तरी गोवा के मोप्पा में इंटरनेशनल एयरपोर्ट के फर्स्ट चरण का उद्घाटन किया है। इस मोप्पा एयरपोर्ट का नाम उन्होंने मनोहर लाल पर्रिकर के ऊपर रखा है, मनोहर लाल पर्रिकर के ऊपर रख दिया है। ठीक है, क्लियर है, याद रख गया। मनोहर लाल पर्रिकर रक्षा मंत्री थे, जिनके समय में 2016 में राफेल डील हुई थी। उन्हीं के समय में Rakesh Singh Bhadauria air marshal chief थे। अभी छत्तीसवीं और आखिरी राफेल आई है डसॉल्ट कंपनी फ्रांस से, तो उसके टेल पे आरबी लिखा हुआ है, आरबी आरबी राकेश सिंह भदौरिया को सम्मान देते हुए लिखा गया है। ठीक है, तो दोस्तों मनोहर पर पर्रिकर गोवा के मुख्यमंत्री भी थे और बड़े ईमानदार आईआईटीएन थे। दोस्तों table tennis federation of India के नए हेड कौन है? दोस्तों मेघना अहलावत है। मेघना अहलावत दुष्यंत चौटाला की वाइफ है, जो कि डिप्टी चीफ मिनिस्टर है हरियाणा के, उनकी वाइफ है। वो पहले table tennis federation of India के हेड हुआ करते थे। ठीक है, टेबल टेनिस 1926 में आई है ये फेडरेशन, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है। टेबल टेनिस चाइना का नेशनल गेम भी है। दोस्तों US presidential life time achievement award से किससे सम्मानित किया गया है? अमेरिका के presidential life time achievement award से राजीव कुमार को सम्मानित किया गया। किसको सम्मानित किया गया मेरे भाई? राजीव कुमार को सम्मानित किया गया है, इस बात को याद रखेंगे। ओके, क्लियर है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। राजीव कुमार को नहीं यार, कृष्णा वीवी लाला को। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गलत ऑप्शन टिक है, कृष्णा ववी लाला को किया गया, कृष्णा ववी लाला को किया, ठीक है। चलिए दोस्तों, भाई जिन लोग के पास टेलीग्राम नहीं है वो लोग आ, मुझे जो है व्हाट्सएप कर देंगे eight two double nine two eight seven eight one two पे दोस्तों, ताकि जो है मैं आप लोग को ब्रॉडकास्ट लिस्ट में अपने डाल दूं, हाई लिख के नाम भेज देना। ब्रॉडकास्ट लिस्ट में डाल दूंगा तो खुद ही आपको पीडीएफ्स और जो है आप लोगों को लेक्चर्स के लिंक और जब कैप्सूल आएगा तो कैप्सूल भी आप लोग को मिलने लगेगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों किस राजनीतिक दल ने आधिकारिक तौर पर अपना नाम बदलकर भारत राष्ट्र समिति कर लिया है? यानी कि दोस्तों बीआरएस कर लिया है। किसने कर लिया है बीआरएस, ये बताइएगा। तो दोस्तों टीआरएस ने अपना नाम बीआरएस कर लिया, यानी तेलंगाना जो राष्ट्र समिति थी उसने अपना नाम बीआरएस कर लिया। टीआरएस के ही दोस्तों चंद्रशेखर राव जी वहां के मुख्यमंत्री हैं, है ना, के चंद्रशेखर राव। दोस्तों seventh edition of TiE global summit का आयोजन हैदराबाद में होने जा रहा है। टाई का फुल फॉर्म क्या है? तो टाई का फुल फॉर्म है दोस्तों the Indus entrepreneurs, the Indus entrepreneurs, the Indus entrepreneurs का फुल फॉर्म है। ओके, क्लियर है। हैदराबाद दोस्तों सबसे बड़ा मियावाकी जंगल है, वर्ल्ड ग्रीन सिटी है, वर्ल्ड ट्री सिटी है। ओके, और फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी भी यहाँ पे बन रही है। 2 जून 2014 को तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ था। दोस्तों मिड डे मील कार्यक्रम के बारे में जानने के लिए और अपने देश में लागू करने के लिए किस देश ने भारत का दौरा किया? दोस्तों मिड डे मील कार्यक्रम को समझने के लिए केन्या ने दौरा किया कि बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं और न्यूट्रिशन भी मिल रहा है, दो, दो काम एक साथ हो जा रहे हैं। मिड डे मील का नया नाम क्या है दोस्तों, ये आप बताइएगा, ठीक है, नया नाम बताइएगा। यहाँ पे बहुत सारी जानकारियां दो है दे रहे हैं हमारे चैंपियन, तो आप लोग लाइव आया कीजिए, लाइव चैट में देखा कीजिए। जैसे अभी आ, मोनिका ने बताया कि हैदराबादी हलीम को जो है वो मिला है मोस्ट पॉपुलर जीआई टैग का अवार्ड, ठीक है। जैसे कि शीर्षित ने बताया है कि यहाँ पे गोल्ड सिक्का ने गोल्ड एटीएम लॉन्च किया है हैदराबाद में। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे पता चलती हैं। जैसे अब आपको जानना है मिड डे मील का नया नाम क्या है, तो आपको लाइव चैट देखना होगा। लाइव चैट के लिए दोस्तों आपको लाइव आना पड़ेगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है। दोस्तों जनजाति जो आदिवासी मंत्री हैं यानी कि tribal affair minister Arjun Munda ji Jharkhand के खुंटिया से आते हैं, खूंटी से। दोस्तों चार राज्य में इन्होंने जो है कुछ जनजातियों को इंक्लूड किया है शेड्यूल ट्राइब में, जैसे तमिलनाडु, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश के कुछ जो है जनजातियां हैं। जैसे तमिलनाडु की नारी कुव, नारी कुरव और गौरैया समुदाय है, हिमाचल प्रदेश का हट्टी समुदाय है, छत्तीसगढ़ का पिंजिया समुदाय है और कर्नाटक का बीटा कृपा समुदाय है दोस्तों, ठीक है, क्लियर है, ओके, बात समझ में आ गया। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया? गुजरात के 18वें मुख्यमंत्री के रूप में दोस्तों भूपेंद्र पटेल को चुना गया। भूपेंद्र पटेल कितनी बार मुख्यमंत्री बने हैं दोस्तों बताइएगा, ठीक है। गुजरात में दोस्तों 182 सीट में से 156 सीट ला करके इतिहास रिकॉर्ड बनाया है भाजपा की सरकार ने दोस्तों, यहाँ पे अभी तक का इतिहास है। दोस्तों किस मैसूर शासक के समय में सलाम आरती अनुष्ठान शुरू की गई थी? तो दोस्तों ये जो है टीपू सुल्तान के समय में शुरू की गई थी सलाम आरती। अब इसका न्यूज में क्यों है? क्योंकि इसका नाम नमस्कार रख दिया गया है। तो भैया पहले जो है विभिन्न हिंदू मंदिरों में और जो है अनुष्ठान होता था सलाम आरती के नाम से।
अब उसका नाम नमस्कार आरती रख दिया गया है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। दो बार मुख्यमंत्री, दूसरी बार मुख्यमंत्री बने, वेरी गुड। और सुक्खू जी जो हिमाचल प्रदेश के बने, सुखविंदर सिंह सुक्खू, वो पहली बार बने। दोस्तों आरबीआई ने सार्क करेंसी स्वैप फ्रेमवर्क के जरिए मालदीव के साथ टाई अप किया है। इस फ्रेमवर्क के तहत मालदीव आरबीआई से 200 मिलियन तक की नई जो है किस्तें बनवा सकता है। तो दोस्तों जो है ले सकता है 200 मिलियन तक के लोन को ले सकता है। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों दिसंबर 2022 में इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार भारत की जो रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता है वो डबल हो जाएगी दोस्तों। तो ये 145 गीगावाट जो है कब तक होगी दोस्तों? 2027 तक। ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने कहा है। Inter energy international energy agency का हेडक्वार्टर जो है दोस्तों वो पेरिस में है। पेरिस में यूनेस्को का भी है, एफएटीएफ का भी है, टी राजा कुमार वाले, और दोस्तों यूनेस्को ऑड्रे अजोले वाले, और ओईसीडी का भी हेडक्वार्टर है यहाँ पे पेरिस में, ठीक है। बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों आपको बताना है आईएईए का हेडक्वार्टर कहाँ है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है, आपको ये बताना है, ठीक है, ये बताना है एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर कहाँ है। निशा का आज बर्थडे है क्या? हैप्पी बर्थडे निशा। दोस्तों नोमुरा ने जीडीपी फोरकास्ट के अनुमान को क्या लग, बनाया लगाया है दोस्तों? भारत का जो जीडीपी फोरकास्ट है वो नोमुरा के हिसाब से बहुत घटा दिया गया, 5.1% कर दिया गया है, 5.1% कर दिया गया है। तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर वियना में है। ये को केके ने बिल्कुल सही जवाब दिया है, केके ने जो है बिल्कुल सही जवाब दिया। अवधेश कहाँ गया? कल बहुत मजा आया, अवधेश एकदम कल कल कमेंट नहीं करा था, सबको टाइम आउट कर दिया ताकि लोग बसंत पे शक करें कि बसंत ही एक्टिव है और बसंत ही एडमिन है, लेकिन उसका चाल विफल हो गया क्योंकि नाम हम लोग को पता चल जाता है कि कौन किसको टाइम आउट कर रहा है, मुझे दिख जाता है। बेचारा जो है कि प्लान सफल नहीं हुआ उसका कल, नहीं तो बसंत को बदनाम <laughs> करने का तुम लोग कोई मौका छोड़ते नहीं हो। तो दोस्तों जो है यहाँ पे ये चीज़ जो है नोमुरा का तो ठीक है, लेकिन आरबीआई ने भी अभी जीडीपी फोरकास्ट कम किया है, 7% से 6.8% किया है, 7 पॉइंट से 6.8% किया है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। और दोस्तों जो है अभी वर्ल्ड बैंक ने भी अपनी जीडीपी फोरकास्ट को 6.5 से 6.9% हो गया है, 6.5 से 6.9% हो गया।
हाँ कल अवधेश का कमेंट कहाँ था? कमेंट कहीं नहीं था, सीधे खाली टाइम आउट था। सबको टाइम आउट कर रहा था, कमेंट नहीं कर रहा था कि उसका नाम नहीं आएगा, क्योंकि कहीं उसको किसी को पता ही नहीं चलेगा कि अवधेश है वहां पे। <laughs> उस भारतीय पर्सनालिटी का नाम बताइए जिसे हाल ही में BWF महिला para badminton player of the year जीता है। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का female para badminton player of the year का अवार्ड किसने जीता है? तो दोस्तों ये जो है मनीषा रामदास ने जीता है, मनीषा रामदास ने जीता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया दोस्तों। बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? कुआलालंपुर मलेशिया में है, कुआलालंपुर मलेशिया में। दोस्तों उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम बताइए जिसने हाल ही में घर go home and reunite for the restoration and repatriation of children को विकसित और लॉन्च किया है। तो दोस्तों ये घर जो है ये बच्चों के लिए दोस्तों लॉन्च किया गया है। तो ये NCPCR ने लॉन्च किया है, national commission for protection of child rights. दोस्तों एक इसका वो भी है, क्या नाम है, आ, क्या कहते हैं, ten nine eight, ten nine eight करके दोस्तों वो है चाइल्ड के लिए, जैसे मिसिंग चिल्ड्रंस को खोजने के लिए, ठीक है। चलो तो दोस्तों ये बात याद रखिएगा, घर नाम से जो है इन्होंने शुरू किया है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों लिसु ब्रेन बैबलर जो है एक जो है चिड़िया की नई प्रजाति है बैबलर की। दोस्तों वो किस राज्य में खोजी गई है? तो दोस्तों ये अरुणाचल प्रदेश में खोजी गई है। Least wren babbler new bird species documented in Arunachal Pradesh, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। अरुणाचल प्रदेश में ही अभी दोस्तों जो है डोनी पोलो एयरपोर्ट की शुरुआत हुई है। और कौन से हाइड्रो प्रोजेक्ट की शुरुआत हुई है ये बताओ। दोस्तों किस संस्थान ने हाल ही में सेल लिंक के साथ भारत के पहले three D bio printing centre of excellence का उद्घाटन किया है? India's first three D bio printing centre of excellence का उद्घाटन जो है दोस्तों यहाँ पे IISc ने किया है, Indian Institute of Science Bengaluru ने। IISc ने किया है, Indian Institute of Science Bengaluru ने, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
दोस्तों निम्नलिखित हिमालयी औषधीय पौधों में से कौन सा हाल ही में प्रकृति के संरक्षण के लिए आईयूसीएन की जो है रेड लिस्ट में दोस्तों जोड़ा गया है? Which of the following Himalayan medicinal plant were recently added to the International Union for Conservation of Nature red list of threatened species? तो दोस्तों अभी एक क्वेश्चन आया था लास्ट मंथ की रेड लिस्ट में कौन डालता है, तो आईयूसीएन डालता है, जिसका हेडक्वार्टर है ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, आईयूसीएन। तो दोस्तों इसने जो है यहाँ पर ये जो है तीन तरीके के जो हिमालय के जो औषधीय पौधे हैं इनको दोस्तों रेड लिस्ट में जोड़ा है। ये औषधीय पौधे विलुप्त हो रहे हैं दोस्तों, ठीक है। डैक्टिलोरहिजा हटागिरा, फिरिटिलारिया सिरहोसा, मेजोट्रोपिस पेलिटा। इतना खतरनाक है कि नाम तो नहीं पूछेगा, लेकिन कितनी औषधियां हैं जिन्हें आईयूसीएन की रेड लिस्ट में डाला गया ये जरूर पूछा जा सकता है। तो ये तीन हिमालयन मेडिसिनल प्लांट है दोस्तों जिनको रखा गया है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए दोस्तों अगर देखा जाए हिंदी नाम तो आइए देखते हैं कि भाई एक का नाम है पेलिटा का नाम है पटवा, ठीक है, सिरोसा का नाम है येलो हिमालयन फ्रिटिलरी, और दोस्तों हतागिरा का नाम है सलाम पंजा। तो खैर साइंटिफिक नेम के अलावा हम लोग हिंदी वाला नाम भी जान गए, ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए दोस्तों भारतीय क्रिकेटर ईशान किशन सबसे यंगेस्ट दोहरा शतक मारने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। 24 साल 145 दिन में इन्होंने डबल सेंचुरी मारी है, ठीक है। मार्टिन गप्टिल, क्रिस गेल और पाकिस्तान के फखर जमान ने भी दोस्तों डबल सेंचुरी मारी है। हमारे यहाँ से तो ये चौथे भारतीय हैं सचिन, वीरेंद्र सहवाग और रोहित शर्मा के बाद। 26 दोस्तों इन्होंने जो है 126 गेंदों पे डबल सेंचुरी की है, 126 गेंदों पे, ठीक है। और सबसे ज्यादा बार डबल सेंचुरी रोहित शर्मा ने की है, सबसे ज्यादा स्कोर भी एक सौ दो सौ चौसठ रन का उसी का है, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ गई। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अखिल भारतीय मसाला निर्यातक फोरम के हेड कौन है दोस्तों? All India Spices Exporters Forum के हेड हैं दोस्तों संजीव बिष्ट। कौन है? संजीव बिष्ट है, ओके।
दोस्तों यानम जो है एक जो है साइंस डॉक्यूमेंट्री फिल्म है जो संस्कृत लैंग्वेज में पहली बार जो है कोई साइंस डॉक्यूमेंट्री फिल्म आई है। इसे गोवा के fifty third international film festival में पेनोरमा खंड में दिखाया गया था। दोस्तों ये जो है जो इसरो के पूर्व हेड है पद्म भूषण डॉक्टर के राधाकृष्णन, उनकी बुक थी दोस्तों माई ओडिसी। माई ओडिसी में जो ऑटोबायोग्राफी लिखी है उसी के आधार पर ये पिक्चर बनाई गई है, ठीक है। Memoir of the man behind the Mangalyaan mission my Odyssey, ये दोस्तों डॉक्टर के राधाकृष्णन की है जो इसरो के पूर्व अध्यक्ष थे, ठीक है। इनकी बुक का नाम भी आपके एग्जाम में आ सकता है, ये भी याद रखिएगा। दोस्तों यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे कब मनाया जाता है? तो ये 12 दिसंबर को मनाया जाता है। यूपी में इस बार दो दिन का ये प्रोग्राम हुआ है और जहां जम्मू कश्मीर को बेस्ट जो है अवार्ड मिला है क्योंकि सबसे ज़्यादा हेल्थ आईडी कार्ड वहीं पे बने हैं, ठीक है। दोस्तों किस हाउसिंग फाइनेंस ने रोशनी होम लोन योजना शुरू की है? तो दोस्तों ये पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस ने रोशनी होम लोन योजना शुरू करी है। ओके दोस्तों किस कंपनी ने राजस्थान के जैसलमेर में साढ़े चार सौ मेगावाट की जो संयुक्त परिचालन क्षमता के अपने तीसरे पवन सौर, पवन सौर का मतलब होता है दोस्तों wind solar, wind solar hybrid power plant, wind solar hybrid power plant की शुरुआत की है? तो दोस्तों जो है यहाँ पे अदानी ग्रीन एनर्जी ने की है दोस्तों wind solar hybrid power plant की शुरुआत। ओके क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों किस बैंक ने चेन्नई की मेट्रो रेल के लिए नई लाइंस बनाने और बस और फीडर सेवाओं के साथ नेटवर्क की कनेक्टिविटी में सुधार के लिए 780 मिलियन डॉलर के फाइनेंस को मंजूरी दी है? तो दोस्तों यहाँ पे एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 780 मिलियन डॉलर के फाइनेंस को मंजूरी दी है। ओके एशियन डेवलपमेंट बैंक दोस्तों जो कि फिलीपींस के मनीला के मंडलयोंग में है, अशोक लवासा यहाँ पे उपाध्यक्ष हैं। वैसे उर्जित पटेल दोस्तों ये जो है एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के उपाध्यक्ष हैं और दोस्तों BRICS bank new development bank के उपाध्यक्ष हैं अनिल किशोर। <clears throat> मैं अध्यक्षों के नाम नहीं बता रहा हूं, आप चाहो तो बता सकते हो कमेंट में, ठीक है। दोस्तों अमेरिकी furniture retail pottery company Born ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसको बनाया है? तो दीपिका पादुकोण को बनाया। दोस्तों कल दीपिका पादुकोण ने वर्ल्ड कप के फाइनल में कप को अनवेल किया तो बड़ा ही खूबसूरत सीन लग रहा था कि भाई दुनिया भर के एक्ट्रेस को की जगह दीपिका पादुकोण को चुना गया। तो दोस्तों ये कांस फिल्म फेस्टिवल में फ्रांस में भी दोस्तों ज्यूरी में थी दीपिका पादुकोण, बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है।
दोस्तों ये जो है बहुत बड़े जो है टेनिस क्रिकेटर प्रकाश पादुकोण की जो है बेटी है, जिन्हें भी कर्नाटक रत्न अवार्ड मिला था, ठीक है। और दोस्तों ये जो है एक आदमी, पागल आदमी की भी औरत है जो घाघरा पहन के आईपीएल देखने जाते हैं और जो है मैचेस देखने जाते हैं दुबई में घाघरा पहन के, अपनी बीवी का लहंगा पहन के कभी-कभी वो मैदान में दिखते हैं। दोस्तों न्यूयॉर्क के फेडरल रिजर्व बैंक के पहले वाइस प्रेसिडेंट और सीओओ के रूप में किस इंडियन को चुना गया है? तो न्यूयॉर्क में दोस्तों जैसे हमारे यहाँ आरबीआई है, वैसे न्यूयॉर्क में आपका फेडरल रिजर्व है, उसमें दोस्तों फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट और चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर जो है वो सुष्मिता शुक्ला चुनी गई। कौन चुनी गई है? ओके, तो ये जो है सुष्मिता चुनी गई, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ गई, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अभी फेडरल रिजर्व में अरविंद कृष्णा को, अरविंद कृष्णा जो आईबीएम के हेड हैं, उन्हें भी बोर्ड में जगह मिली थी, मिली थी, ठीक है। सर फीफा में लुई वुइटन का भी रोल था, इसीलिए दीपिका पादुकोण गई थी। हाँ, लुई वुइटन के जो मालिक हैं ये जो है बर्नार्ड अर्नाल्ट, वो दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए। एलॉन मस्क को, एलॉन मस्क को पिछले हफ्ते बीट कर दिया उन्होंने। खैर वो ऊपर नीचे होता रहेगा। तो लुई वुइटन फ्रांस की जो है दोस्तों वो वाली कंपनी है, क्या नाम है, फैशन वाली, कपड़ा वपड़ा वाली, हाँ। दोस्तों लीमा में Peru badminton, para badminton international championship में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो दोस्तों पेरू की कैपिटल लीमा है दोस्तों, यहाँ पे पैरा बैडमिंटन इंटरनेशनल चैंपियनशिप हुई थी दोस्तों लीमा में, जिसे सुकांत कदम ने गोल्ड जीता है। सुकांत कदम ने दोस्तों क्या जीता है? गोल्ड जीता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, ठीक है, क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया। दोस्तों अभी जो संगम अभ्यास जो हुआ है नौसेना का, ये किन दे, दो देशों के बीच में हुआ है? तो संगम दोस्तों जो है पूछ सकता है किन दो देशों के बीच में होता है, तो इंडिया और अमेरिका की नेवी के बीच में हुआ है दोस्तों। गोवा में इसका सेवेंथ एडिशन हुआ संगम का। संगम के अलावा वज्र प्रहार भी होता है दोस्तों, और युद्ध अभ्यास नाम से भी एक्सरसाइज होती है। ओके दोस्तों, वज्र प्रहार कहाँ हुआ था? बकलोह में। और ये कहाँ हुआ था दोस्तों? युद्ध अभ्यास औली में। ऐसा हुआ था क्या? <clears throat> जहां पे एक जो है अर्जुन नाम के काइट से दोस्तों ड्रोन का शिकार कराया गया था। दोस्तों ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है? ह्यूमन राइट्स डे दोस्तों 10 दिसंबर को मनाया जाता है। इसी दिन दोस्तों नोबेल प्राइज बंटते हैं। मानवाधिकार दिवस के दिन पुण्यतिथि होती है अल्फ्रेड नोबेल साहब की। तो दोस्तों पांच एरिया में तो वो मिलते हैं स्वीडन के स्टॉकहोम में, लेकिन नोबेल पीस प्राइज वो नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो में मिलती है। ओके दोस्तों, अभी ministry of new and renewable energy ने कहा है कि वो रूफटॉप सोलर प्रोग्राम को और आगे बढ़ा रहा है। तो कब तक के लिए आगे बढ़ा रहा है? मार्च 2026 तक के लिए बढ़ा। मार्च 2026 में दोस्तों जो है पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल खत्म होगा। तो ज़्यादातर चीज़ें दोस्तों फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के कार्यकाल के खत्म होने वाले दिन पे खत्म की जा रही है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो है तीन किलोवाट पे जो है चालीस परसेंट सब्सिडी, तीन किलोवाट से दस किलोवाट तक बीस परसेंट सब्सिडी मिलती है इस योजना के तहत। दोस्तों हाल ही में पैसा बाजार डॉट कॉम के साथ एक को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड ड्यूएट किसने लॉन्च किया है? ड्यूएट किसने लॉन्च किया है दोस्तों? ये जो है आरबीएल बैंक ने लॉन्च किया है, रत्नाकर बैंक इसका नाम है। ठीक है, क्लियर है। गरुड़ शक्ति फ्रांस के साथ नहीं होती है आकांक्षा, गरुड़ शक्ति फ्रांस के साथ नहीं होती है। दोस्तों एएसके कैपिटल मैनेजमेंट ने यूएस आईटीएस रूट के माध्यम से एएसके इंडियन एंटरप्रेन्योर फंड नामक भारत आधारित फंड लॉन्च करने के लिए किस देश के सेंट्रल बैंक से मंजूरी प्राप्त की है? तो दोस्तों यहाँ पे आयरलैंड के सेंट्रल बैंक से मंजूरी प्राप्त की है, आयरलैंड के सेंट्रल बैंक से मंजूरी प्राप्त की है। ठीक है, क्लियर है। दोस्तों उस देश के प्रधानमंत्री का नाम बताइए जिन्हें अभी इंटरनेशनल डायबिटिक फेडरेशन के द्वारा ग्लोबल एम्बेसडर फॉर डायबिटीज चुना गया है। ग्लोबल एम्बेसडर फॉर डायबिटीज चुना गया है। ठीक है, तो दोस्तों ये जो है शेख हसीना जो है वो पीएम ऑफ बांग्लादेश हैं, उन्हें चुना गया है। ठीक है, क्लियर है। दोस्तों डायबिटीज डे हम लोग किस दिन मनाए थे? दोस्तों 14 नवंबर को मनाए थे, जिस दिन मोदी जी का बर्थडे था, है ना।
चलिए बहुत बढ़िया, शेख हसीना दोस्तों बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर भी हैं। दोस्तों इंडियन नेवी द्वारा 8 दिसंबर को भारत की पहली पनडुब्बी आईएनएस कलवरी के 1967 में शामिल होने की याद में पनडुब्बी दिवस मनाती है, सबमरीन डे मनाती है इंडियन नेवी। दोस्तों ये कौन सा एडिशन है? तो 67 से जोड़ लो तो दोस्तों ये जो है फिफ्टी फिफ्थ जो है आपकी पनडुब्बी दिवस है, फिफ्टी फिफ्थ आपका पनडुब्बी दिवस है। ओके क्लियर है, याद रहेगा। तो 1967 में जो है आईएनएस कलवरी जो थी वो भारत की पहली पनडुब्बी का नाम है, पहली स्कॉर्पियन कैटेगरी के पनडुब्बी थी, जो उस समय के सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक से मिला था दोस्तों, जो है यानी यूएसएसआर से, यानी कि रशिया से, जो कि उस समय 15 देशों का संगठन होता था। बाद में जो है दोस्तों ये 15 भागों में बट गया, जो है 15 देशों में बट गया दोस्तों 1991 में। दोस्तों भारत 8 से 10 जनवरी तक निम्नलिखित में से किस शहर में 17वें प्रवासी भारतीय दिवस की मेजबानी करेगा? तो दोस्तों ये इंदौर में करेगा। कौन सा एडिशन है बताओ जरा, कौन सा एडिशन है? सेवनटीन्थ एडिशन है, ठीक है। पहली बार कब हुआ था बताना, कौन पहली बार कब हुआ था दोस्तों? इंदौर क्लीनेस्ट सिटी है, क्लीनेस्ट सिटी है, वर्ल्ड ट्री सिटी यहाँ पे शुरू किया गया। तो दोस्तों यहाँ प्रवासी भारतीय दिवस भी, अब इंदौर और भी बहुत सारे अवार्ड जीतने के चक्कर में लग गया है। दोस्तों अभी किस राज्य में कीर्ति गई दीपम रथ उत्सव का आयोजन किया गया? तो कीर्ति गई दीपम रथ उत्सव का आयोजन तमिलनाडु में किया गया है। कहाँ किया गया है? जो है तमिलनाडु में किया गया है। ओके चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों। हाँ बिल्कुल, प्रवासी भारतीय दिवस में इरफान अली आएंगे जो गुयाना के राष्ट्रपति हैं। दोस्तों फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने किस शहर में बाजरा को अंतर्राष्ट्रीय वर्ष चुना है 2023 का, और उसका उद्घाटन समारोह का उद्घाटन भी कर दिया है। तो दोस्तों ये जो फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर रोम इटली में है, तो वहीं पे किया गया है। बाजरे का मेन प्रोड्यूसर भारत है और एक्सपोर्टर भी भारत है दोस्तों, उसी की पहल है, मोदी जी की पहल है दोस्तों, ठीक है। तो इस इंटरनेशनल ईयर ऑफ माइलेट्स कब मनाया जाएगा? 2023 में, इस बात को याद रखिएगा। और बाजरे से रिलेटेड कुछ भी एग्जाम में आए तो आपको याद रखना होगा, कोई भी न्यूज़ में आए। दोस्तों 15 से 17 फरवरी को फिजी में जो है विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा दोस्तों। तो फिजी में होगा दोस्तों जो है विश्व हिंदी सम्मेलन। दोस्तों उसका कौन सा एडिशन होगा? तो उसका ट्वेल्थ एडिशन होगा, बारहवां हिंद विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा।
दोस्तों अभी जो है कृषि उड़ान 2.0 योजना जो है शुरू की गई है, जिसमें 58 एयरपोर्ट्स को जो है लिया जा रहा है। दोस्तों यहाँ पे ये जो है मांस मछली, जो फल फूल है, सब्जियां हैं, जो ज, जल्दी से समाप्त खराब होने वाली चीज़ है, उसके दोस्तों जो है हवाई परिवहन और रसद सहायता प्रदान करती है। यानी फ्लाइट से दोस्तों जो है वो सारे सामान जल्दी से पहुंचाए जाते हैं कंज्यूमर के पास। दोस्तों किस राज्य में जल प्रहरियों की वर्दी पर कैमरे लगाने की नई योजना शुरू की गई है? तो दोस्तों ये जो है योजना जो है तमिलनाडु में शुरू की गई है, तमिलनाडु में शुरू की गई है, ठीक है। दोस्तों ऐसे ही अभी जो है पुणे में जो है ये किया गया था कि कैदियों को पर्सनल लोन दिया जा रहा था जीवला नाम से। दोस्तों हाल ही में किस राज्य ने प्रसिद्ध बेपोर उरु नाव के लिए जीआई टैग के लिए आवेदन किया है? तो दोस्तों ये केरल ने जो है जीआई टैग के लिए आवेदन किया है। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों भारत को हाल ही में फ्रांस से 36 राफेल मिल गए हैं। दोस्तों यह किस कंपनी के द्वारा बनाया गया था? तो दोस्तों फ्रांस की कंपनी डसॉल्ट एविएशन के द्वारा राफेल को बनाया गया है। दोस्तों 36 के 36 राफेल आ गए हैं। 2016 में ये डील हुई थी दोस्तों 36 राफेल की साठ हजार करोड़ में, साठ हजार करोड़ में। दोस्तों 2020 में 29 जुलाई को राफेल जेट का पहला जत्था आया था अंबाला एयरबेस में। फिर दोस्तों एक और एयरबेस बनाया गया वेस्ट बंगाल में, वो अंबाला वाला गोल्डन एरो स्क्वाड्रन है, हासीमारा वेस्ट बंगाल में आपका 101 स्क्वाड्रन है। दोस्तों भारत और नेपाल के बीच में ज्वाइंट एक्सरसाइज होती है सूर्य किरण, जो कि दोस्तों इस बार साल झंडी नेपाल के नेपाल आर्मी बैटल स्कूल में हुई है। ये इसका कौन सा एडिशन है? तो ये उसका सोलहवां एडिशन है। नेपाल में दोस्तों जयनगर कुर्था रेलवे लाइन भी शुरू हुई है। सीता जी के मायके तक जनकपुर तक रामायण एक्सप्रेस भी भेजी गई है। नेपाल इंटरनेशनल सोलर अलायंस का 104था मेंबर भी बना है। दोस्तों जीआई टैग द्वारा नाइन प्रोडक्ट्स जो है दोस्तों जीआई टैग के रूप में जो है दोस्तों अभी चुने गए हैं। इस तरीके से भारत में जीआई टैग की कुल संख्या बढ़कर के 432 हो गई है। नाइन प्रोडक्ट्स और ऐड हो गए हैं जीआई टैग वाले दोस्तों, जिसमें इनमें बहुत अलग अलग तरीके के नाम हैं जो मैं पढ़ पा रहा हूँ बता दे रहा हूँ, बाकी पीडीएफ में मिल जाएगा। केरल के बहुत सारे हैं दोस्तों, जैसे सफ़ेद प्याज अलीबाग वाला उसको जीआई टैग मिल गया, कार्पो खुबानी लद्दाख का उसको मिल गया, तंदूर रेड ग्राम को मिल गया दोस्तों तेलंगाना वाले को, और असम के गमछा को मिल गया, गमछा जो हम लोग कंधे पे पहनते हैं गर्दन में जैसे गर्मी अर्मी के समय में।
ठीक है। तो दोस्तों केरल से जो है अट्टापडी लाल चना को, कंथालुर वट्टावदा वेलू थल्ली को, और दोस्तों ऐसे बहुत सारे नाम है, मेलन्स हैं, तिल है, तिल को यहाँ पे ओना टुकारा एल्लू कह रहे हैं, तो इनको मिली है, ठीक है, क्लियर है। 401 तो भारतीय मूल के हैं, लेकिन 31 जो है विदेशी भी हैं जिन्हें जीआई टैग मिला है दोस्तों। दोस्तों इंडिया का first carbon neutral power exchange कौन बन गया है? तो भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पावर एक्सचेंज बन गया है दोस्तों इंडिया एनर्जी एक्सचेंज। कौन बन गया है? इंडिया एनर्जी एक्सचेंज बन गया है। ओके, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों art and capital passport index में भारत ने दुनिया की सबसे मजबूत पासपोर्ट में कौन सी रैंकिंग हासिल की है दोस्तों? तो यहाँ पे सिक्सटी सिक्स्थ रैंकिंग हासिल की है। इस सूची में पहले स्थान पर दोस्तों यूएई रहा है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की बात करें तो भारत की रैंकिंग जो है दोस्तों वो रही है एटी सेवेंथ नंबर पे हेनले में, और वहां पे दोस्तों पहले नंबर पे जापान था सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट पासपोर्ट में, ठीक है, क्लियर है। चलो वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों भारत सरकार ने श्रीलंका के नागरिकों को नगद में भारतीय रुपए में कितने रुपए तक रखने की अनुमति दी है? Indian government allowed Sri Lanka citizens to hold up to dot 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 in Indian rupees in cash. तो दोस्तों दस हजार रुपए तक रखने की अनुमति दी है। वैसे श्रीलंका में अभी भा-, जो है भारत का रुपए को लीगल टेंडर घोषित नहीं किया गया है, लीगल टेंडर घोषित नहीं किया गया। दोस्तों जेरेमी फरार को डब्ल्यू एच ओ का नया जो है चीफ साइंटिस्ट बनाया गया है, वह किसकी जगह बनने वाले हैं? तो दोस्तों ये जो है आपके सौम्या स्वामीनाथन की जगह बनने वाले हैं। मुझे लग रहा है ये सब मैं पढ़ा चुका हूं, ऐसा तो नहीं है ये रिपीट हो रहा है, बताना है क्यों? हाँ रिपीट हो रहा था, चलिए खत्म भी हो गया। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोगों ने आज जो है अपना बचा हुआ जो है weekly current affair को कवर कर लिया। मेजर पार्ट तो कल ही कवर हो गया था दोस्तों, मेजर पार्ट तो कल ही कवर हो गया था, तो कल वाला संडे वाला भी सेशन आप लोग देख लीजिएगा, कल का संडे वाला भी सेशन आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से हम लोग खेले हैं, वाह मजा आ गया दोस्तों। चलिए ऐसे ही जो है आप लोगों ने भाई 6000 सब्सक्राइबर कर दिया, आप सभी लोगों को आपके परिवार के 6000 होने की बहुत बहुत बधाई हो। 6000 विद्यार्थियों का ग्रुप तैयार कर लिया है आप लोगों ने, ठीक है। अब उसको टेलीग्राम पे ले आइए, टेलीग्राम पे GA by piyush sir Telegram पे, ठीक है, ताकि उन सारी चीजें मिलती रहें, ठीक है, क्लियर है।
सर आप भी आठ डॉलर क्यों नहीं चार्ज करते हो जिसको आपने ब्लू टिक दिया है? अरे यार वो सब जो है आठ डॉलर वो सब अनमोल है। ब्लू टिक मैंने उनको दिया है जो कि हमारे जो है इंटरेस्टेड वॉलंटियर्स हैं, जो कि मैनेज करते हैं आप लोगों को। आप लोगों के कोई इसमें बाहरी आ गया, फालतू कमेंट करा, उसको डिलीट करते हैं, वो मेरी मदद करते हैं। वो उनको आठ डॉलर जो है आ, मुझे देना चाहिए, लेकिन वो गुरुदक्षिणा स्वरूप करते हैं। जैसे वो टेलीग्राम की लिंक वो भेज दिया बसंत ने, तो ये सब मेरी मदद करते हैं। तो वो बच्चे जो मेरी मदद करता चाहते हैं, क्योंकि बिना सेवा के जो है जो है ज्ञान की प्राप्ति नहीं होती, ज्ञान सफल नहीं होता, तो ऐसे बच्चे हैं। अब उन वो बसंत है, जैसे अब वो आ, शिवानी थी, शिवानी भी है, वो फेसबुक ग्रुप में भी शेयर करते हैं, टेलीग्राम पे भी आप लोग को अपडेट्स देते रहते हैं। कुछ अगर गलत होता है, लिंक आता है, उसको डिलीट करते हैं, कोई फालतू लोग लिंक भेज रहे हैं या फालतू कमेंट कर रहे हैं, तो ये सब जो है समीना है, बसंत है, शिव कुमार है, सब जो है करते हैं जो इंटरेस्टेड होता है और जो रेगुलर रहता है हर सेशन में, उसको जो है जो मदद करना चाहता है उसको दे देते हैं ये राइट्स। लेकिन ऐसा भी नहीं कि किसी को भी दे देंगे, मालूम पड़ा कि वो सबको टाइम आउट ही कर दे, सबको ब्लॉक ही कर दे। तो जो विश्वासी भी होना चाहिए, फेथफुल भी होना चाहिए, है ना। जो कभी जो है वैसे कुछ कर नहीं पाएगा वो, क्योंकि मैं तो अनब्लॉक कर दूंगा जो ब्लॉक अगर कोई, लेकिन विश्वासी होना चाहिए। इसीलिए मैंने तो पहले बहुत लोगों को दे दिया था, हटा दिया। अब केवल चुनिंदा लोगों के पास है जो जो है हैं रेगुलर और इंटरेस्टेड है। ठीक है, चलिए। हाँ, काजू कतली तुम लोग भेज देते हो, वही मेरे लिए करोड़ों रुपए का हो जाता है। काजू कतली सिलेक्शन पे जो भेजते हो वो जो है करोड़ों रुपए का हो जाता है। ठीक है, क्लियर है। चलिए, के के कह रहे सर मॉर्निंग क्लास में मैं कमेंट बहुत करता हूँ। बहुत अच्छा के के, और के के जो है कि अपडेटेड जानकारी भी देते हैं। के के ऐसी बहुत सारी ऐसी न्यूज़ भी देते हैं जो हम लोग को भी अपडेट नहीं होती है, वो भी देते हैं। तो यार ये सब बच्चे हैं। भावेश है, भावेश शॉप से जो है कि पढ़ता है और एसएससी का भी बहुत खतरनाक खिलाड़ी है, जीएस का उसके बहुत पकड़ है। समीना है जो अचानक से आई और हम लोग के रेगुलर स्टूडेंट्स में हो गई, जल्दी में ज्वाइन किया उसने हम लोगों को। तो बहुत सारे आकाश है, पुराने सौरभ है, ये सब जो है कि रजत है, ये सब खिलाड़ी हैं। चलिए थैंक यू सो मच, आप लोगों की वजह से सिक्स हज़ार सिक्स थाउजेंड हुए। तो जिन लोगों के कमेंट यहाँ पे लिखे थे उनको शीर्षित शीर्षित तो भाई साहब कहाँ कहाँ के पढ़ रहा है, वो weekly current affairs उठा उठा के पुराने पढ़ रहा है और कमेंट लिखता है सर बहुत बढ़िया रहा सर, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, है ना। कौन सा क्वेश्चन बता रहे थे शीर्षित कि ये वाला सर क्वेश्चन आया था डायरेक्ट, कल कोई वीकली पढ़ रहा था, तो वो पुराने पुराने उठा उठा के कितने बच्चे जो गेम चेंजर बैच देख डाले हैं, जैसे एक एम राहुल करके है, वो भाई साहब बैंक में है, सरकारी बैंक में है, वो मेरे सारे गेम चेंजर बैच को देख रहा है, कमेंट करता है तो मेरे पास मैसेज आ जाता है, तो वो सब है। बहुत बढ़िया। प्रिया, आकांक्षा, ठीक है। के के कह रहे कि समीना ने जल्दी अपना साम्राज्य सेट कर लिया। हाँ कर लिया। चलिए दोस्तों, तो आज का तो बड़ा जल्दी खत्म हो गया यार, मतलब बहुत जल्दी नहीं खत्म हो गया। मैं बाला आगे खोज रहा था कि आगे और है कि नहीं है, वो जल्दी खत्म हो गया। मुझे पता था तो जल्दी खत्म हो तो थोड़ा डिटेल में बताता, मैंने सोचा बहुत ज़्यादा कंटेंट है तो डिटेल में नहीं बताऊंगा, जल्दी जल्दी रैपिड फायर में ख़त्म कर दूंगा। चलो अच्छा है, जल्दी खत्म हो गया। चलो okay, bye bye, take care, खुश रहो, मस्त रहो, bye bye, take care, love you.